हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको भंडारे में बनाई जाने वाली कद्दू की चटपटी टेस्टी सब्जी बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस सब्जी को बनाने के लिए न तो प्याज का यूज़ किया जाता है, ना ही लहसुन का यूज़ किया जाता है, फिर भी ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। और इसके साथ में हम बनाएंगे ऐसी फुली फुली खस्ता सी पूरियाँ जिसके साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक किलो छः सौ ग्राम कद्दू लिया है। तो इस सब्जी को बनाने के लिए आपने एक तो छोटे कद्दू का यूज़ करना है, क्योंकि इसके जो छिलके होते हैं सॉफ्ट होते हैं, इनको आप कद्दू के साथ ही पका सकते हैं। इसके बाद आपने कटिंग करने से पहले कद्दू को अच्छी तरह से धो लेना है। धोने के बाद आपने इसकी ना कटिंग करनी है, तो डंठल जो होगा उसको आपने हटा देना है और पहले आप इसके ना छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए कि देखिए इस तरह से छोटे पीस करने से आप इसके जो बीज हैं उनको आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए इस तरह से पहले कटिंग कर लीजिए, उसके बाद आपने इसके बीज निकाल लेने हैं और बीज निकालने के बाद आपने कद्दू की कटिंग कर लेनी है। अब छिलके क्यों नहीं फेंकते हैं? जितने पोषक तत्व और विटामिन पूरे कद्दू में नहीं पाए जाते हैं उससे ज़्यादा विटामिन ना कद्दू के छिलकों में होते हैं। अगर आपको छिलके पसंद नहीं है तो निकाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मोटे मोटे पीसेस आपने कद्दू के कर लेने हैं। ज़्यादा आपने छोटे पीस नहीं करने हैं। छोटे पीस करेंगे तो कद्दू ना जब गल जाता है तो उसका ना हलवा जैसा बन जाता है। मसाले चाहिए होंगे दो से तीन, आप इसमें मिर्च ऐड कीजिए, kashmiri मिर्च डालिए मैंने इसमें। थोड़ी सी आपने हींग डालनी है, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा हींग से कद्दू की सब्जी में। आधा छोटा चम्मच आपने इसमें मेथी दाना ऐड करना है। आधा छोटा चम्मच आप इसमें साबुत जीरा ऐड कीजिएगा। एक छोटा चम्मच साबुत धनिया ऐड करना है। धनिया को आप कूट के भी डाल सकते हैं। और थोड़ी सी आपने इसमें saunf ऐड करनी है, तो आधे से थोड़ा सा ज़्यादा चम्मच आपने ना saunf ऐड कर देनी है। अब पाउडर वाले मसाले क्या लेने हैं आपने, एक छोटा चम्मच नमक ऐड कीजिए बाउल में, आधा चम्मच आपने इसमें हल्दी पाउडर ऐड करना है, एक छोटा चम्मच आप इसमें kashmiri मिर्च पाउडर ऐड कीजिए, ये तीखा नहीं होता है, कलर अच्छा आता है सब्जी में। आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा आपने इसमें जीरा पाउडर ऐड करना है, भुना जीरा पाउडर का यूज़ कीजिएगा। आधा चम्मच काला नमक ऐड करेंगे और थोड़ी सी आपने Kasoori methi डालनी है। पानी ऐड कीजिए मसालों में और पानी के साथ मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। जब आप पानी के साथ मिक्स करके मसालों को पकाएंगे, मसाले जलते नहीं हैं और अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो जाते हैं। तो इस तरह से मसालों को मिक्स कर लेना है। इसके बाद आपको खट्टा करने के लिए इमली और मीठा करने के लिए गुड़ का यूज़ करना है। अगर आपके पास इमली ना हो, टमाटर का यूज़ कर सकते हैं या फिर आमचूर पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। तो इमली को मैंने गर्म पानी में भिगो के रख दिया है। इसका कढ़ाई लेनी है आपने, दो बड़े चम्मच उसमें सरसों का तेल ऐड करना है। अब सरसों के तेल में एक स्मेल जैसी होती है, फ्लेवर होता है, उसको ख़त्म करने के लिए तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लीजिए। जैसे तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसके बाद आपने इसको ना थोड़ा सा ठंडा कर लेना है ताकि मसाले जले ना। दो आप इसमें तेज़पत्ता ऐड कीजिए और जो हमने सूखे मसाले लिए थे सारे के सारे मसाले डाल देने हैं। अब गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में मसालों को हल्का सा गर्म होने देना है ताकि इनका जो फ्लेवर है वो एक्टिवेट हो जाए। तो देखिए मसाले चटक चुके हैं। इसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा करी पत्ता है आपके पास तो डाल दीजिए, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं।
एक छोटा चम्मच आपने बारीक कटा हुआ अदरक और एक छोटा चम्मच आपने तीखा करने के लिए हरी मिर्च डालनी है। अब आपने अदरक और हरी मिर्च को थोड़ी देर यहाँ पे पका लेना है। तो देखिए अदरक मिर्च को पका लिया है, इसका जो मसाले आपने मिक्स करके रखे होंगे पानी के साथ में वो ऐड कर देने हैं और मसालों को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च का यूज़ आप यहाँ पे कम कर सकते हैं। मसालों को आपने हाई फ्लेम में अच्छी तरह से पका लेना है। तो देखिए मसालों ने पकने के बाद अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दिया है। इसके बाद जो आपने इमली रखी होगी पानी में मिक्स करके वो ऐड कर देनी है और अच्छी तरह से इसका जो पल्प है उसको निकाल लेना है। इमली ना हो बारीक कटे हुए टमाटर डाल दीजिए और टमाटरों को अच्छे से पका लीजिए। मैंने गुड़ भी साथ में ही इसमें ऐड कर दिया है। गुड़ का यूज़ यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कम किया है क्योंकि कई बार सब्जी ना ज़्यादा ही मीठी हो जाती है तो खाने में अच्छी लगती है। तो गुड़ को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इमली और गुड़ को आपने मीडियम फ्लेम में दो से तीन मिनट तक पकने देना है। तो देख सकते हैं अब यहाँ पे फिर से मसालों ने पकने के बाद अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है और हल्की सी ग्रेवी भी यहाँ पे बन चुकी है। इसके बाद आपने इसमें ना कद्दू ऐड कर देना है। तो कढ़ाई थोड़ी सी छोटी है तो पहले आधा ही कद्दू इसमें ऐड करते हैं। उसको अच्छी तरह से ना मसालों के साथ आपने पहले मिक्स कर लेना है। जैसे कद्दू अच्छे से मिक्स हो जाएगा, बचा हुआ कद्दू भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इस सब्जी को बनाने के लिए आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। जो यहाँ पे इमली मसालों का जो पानी रहेगा, कद्दू का जो अपना पानी रहेगा, उसी से इसको पकाना है, ठीक है। अगर आप इसमें पानी डाल देंगे तो अच्छा टेस्ट नहीं आता है सब्जी में। तो सारी सब्जी को अच्छी तरह से मसालों के साथ मैंने मिक्स कर लिया है। ऊपर से कवर कर दीजिए, दस मिनट तक लो फ्लेम में पकने दीजिए। तब तक पूरी का डो लगा लेते हैं। पाँच सौ ग्राम मैंने आटा लिया है, आधा चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे, थोड़ी सी चीनी ऐड की है मैंने अच्छे कलर के लिए। इसके साथ में थोड़ी सी अजवाइन ऐड की है, डाइजेशन के लिए बढ़िया होती है। थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डालेंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है पूरी में कसूरी मेथी से। इन सारे ingredients को आटे के साथ अच्छी तरह से आपने मिक्स कर लेना है। इसके बाद आपने इसमें ना पानी ऐड करना है। तो जब भी आप डो लगाएं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है पहले आपने इसमें। और अगर आप नरम मुलायम पूरियाँ बनाना चाहते हैं तो आपने जो डो लगाना है वो सॉफ्ट डो लगाना है। और अगर आप खस्ता पूरी बनाना चाहते हैं तो डो लगाएंगे वो थोड़ा सा टाइट डो लगा के तैयार करना है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटे को मैंने अच्छी तरह से इकट्ठा कर लिया और देखिए कितना टाइट डो हमारा यहाँ पे तैयार होने वाला है। फिर आपने इसको ना कम से कम तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से गूंद लेना है ताकि हमारा जो डो है पंद्रह से बीस मिनट में ही पूरी बनाने के लिए तैयार हो जाए। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा जोर लगा के आप इसको ना गूंद लीजिए। गूंदने के बाद आपने इसको ना इकट्ठा कर लेना है इस तरह से। और इसके बाद आपने इसके ऊपर ना ऑयल लगा देना है। बीच में ऑयल का यूज़ नहीं करना है, ऊपर से आपने ऑयल लगाना है। ऑयल लगा के इसको ना रेस्ट दीजिए, कम से कम बीस मिनट का रेस्ट दीजिए। ऑयल लगाने से आपका डो ऊपर से सूखेगा नहीं और ये जब ऑयल को एब्जॉर्ब करेगा तो ये जल्दी पूरी बनाने के लिए सेट भी हो जाएगा। ऊपर से अच्छी तरह से कवर करके इसको रेस्ट दीजिए। अब इसके बाद आप ना कद्दू की सब्जी चेक कर लीजिए। देखिए दस मिनट हो चुके हैं यहाँ पे पकते हुए और इसमें जो ग्रेवी है उसी के साथ ये सब्जी पक रही है। गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम टू लो रखनी है, ज़्यादा तेज़ गैस में नहीं पकाना है। तेज़ गैस में पकाने से क्या होता है, इसके अंदर जितना भी मॉइस्चर है जल्दी खत्म हो जाएगा और कद्दू अच्छे से पक नहीं पाएगा।
मैंने इसको टेस्ट किया था, थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो आधा चम्मच मैंने इसमें नमक का और ऐड कर दिया है। नमक बराबर रहेगा तभी कद्दू के अंदर तक नमक अच्छा टेस्ट आएगा। तो नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, फिर से आपने सब्जी को ऊपर से कवर करना है और कम से कम पाँच मिनट तक पकने दीजिए। तो यहाँ पे मुझे टोटली पंद्रह मिनट हो चुके हैं सब्जी को पकाते हुए और ये देखिए कद्दू का जो कलर है वो चेंज हो चुका है, मतलब ये सॉफ्ट हो चुका है यहाँ पे। अब डेढ़ से दो मिनट तक आपने हाई फ्लेम में पकाना है ताकि सारा मसाला जो है कद्दू के ऊपर अच्छी तरह से कोट हो जाए। और लास्ट में आपने इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालना है। और मैंने सब्जी को टेस्ट किया था, थोड़ा सा मीठा कम लग रहा था तो आधा चम्मच इसमें चीनी ऐड करेंगे। आप चीनी नहीं खाते हैं, गुड़ का यूज़ कीजिए। थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर स्प्रिंकल करना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो ये हमारी भंडारे वाली चटपटी सी कद्दू की सब्जी तैयार हो चुकी है। अगर आपके पास इमली ना हो, लास्ट में आमचूर पाउडर डाल सकते हैं खट्टा करने के लिए। ऊपर से कवर करके छोड़ दीजिए, तब तक पूरियाँ बना लेनी है। गैस की फ्लेम मैंने बंद कर दी है सब्जी की, ठीक है, इससे नहीं पकाना है इसको। अब यहाँ पे हमारा जो डो है देखिए बीस मिनट हो चुके हैं, अच्छे से थोड़ा सॉफ्ट भी हो चुका है। इसके आपने पेड़े बनाने हैं। आप इसके पेड़े बना के ना शाम के टाइम में फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। सुबह जल्दी जल्दी ये पूरियाँ बना सकते हैं इसकी, सुबह में केवल टाइम नहीं होता है पूरियाँ बनाने का। तो इसके बाद आपने इसके पेड़े कैसे बनाने हैं, देखिए टेबल के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और इसका आपने ऐसे लंबा सा रोल बनाना है और छोटे छोटे पेड़े बनाने हैं, ज़्यादा मोटी पूरी नहीं बनानी है। पूरी मोटी बनाते हैं अंदर से कच्ची रह जाती है। तो देख सकते हैं कितने सारे मैंने पेड़े तोड़ दिए हैं। अच्छे से इसको राउंड कर लीजिए और राउंड करने के बाद आपने ना पेड़ों के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देना है। ऑयल लगाने से एक तो पेड़े सूखते नहीं है, दूसरा आपस में ये चिपकते हुए नहीं है। इसके बाद आप इनको ना पाँच मिनट का रेस्ट दीजिए। पाँच मिनट के बाद आप इसकी पूरियाँ बना सकते हैं। साथ साथ में पूरी बनाएंगे, केवल पूरियाँ अच्छे से फूलती नहीं है। और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, एक पेड़ा लेना है, इस तरह से प्रेस कीजिए हाथ से और इसके बाद आपने पूरी को बेलन की सहायता से बेल लेना है। इस तरह से पहले सीधे में बेलिए, फिर पूरी को अपने इस तरह से पलटी करना है और इस साइड को बेल लेना है। थोड़ी सी पतली पतली पूरियाँ बनाइएगा, अच्छी पकेंगी और अच्छी खस्ता भी बनेंगी। ये देखिए इस तरह से उठाना है आपने पूरी को और जो ऊपर वाली साइड रहती है, जिस साइड को आपने बेला होगा, ये तेल की नीचे वाली साइड को करना है इस तरह से। और ऑयल का टेम्परेचर आपने मीडियम टू हाई रखना है, ज़्यादा ठंडे तेल में पूरियों को फ्राई नहीं करना है। और ये देखिए इस तरह से दबाइए पूरी को हल्का सा, थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल कीजिए और आपकी पूरी अच्छी तरह से फूल जाएगी। इसके बाद आपने पूरी को पलटी करना है, दूसरी साइड भी ऑयल का स्प्रिंकल कीजिए, अच्छा कलर आ जाएगा। तो इस तरह से फूली फूली खस्ता पूरी आप घर पे बना लीजिए और इस कद्दू की सब्जी के साथ आप इनको सर्व करके देखेगा, हर कोई आपकी तारीफ़ ही करेगा। तो देख सकते हैं पाँच मिनट तक हमारी जो सब्जी है मसालों के साथ मिक्स हुई थी और मसाले अच्छे से इसके ऊपर कोट भी हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.